हेलो फ्रेंड्स, ये Nifty का टू ओवर चार्ट है जो हमने 10July को शेयर किया था, जहां पे हमने ये जो बाउंस है जिसको हम वेव थ्री मान रहे थे उसका रिट्रेसमेंट निकाला था 23 टू 38 परसेंट और हम इस रेंज में आने के बाद जो है बाइंग का प्लान कर रहे थे। ये जो है हमारा इमीडिएट टारगेट रेंज था Nifty के लिए 100 परसेंट से लेके 161 परसेंट नॉर्मल प्रोजेक्शन रेंज रहता है वेव थ्री के लिए। इस रेंज में बाउंस एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन हम पहले इस डिक्लाइन में अगर आता है तो बाइंग कर सकते थे। वेव थ्री के अंदर शार्प एंड स्टीप होती है इसकी पर्सनालिटी, अगर यहीं पे बाय कर लेते हैं और मान लीजिए उसके बाद रिट्रेसमेंट आता है तो हमें लॉस देखना पड़ सकता है, और ये down side break even point के नीचे अगर जाता है तो वहाँ पे हमें लॉस भी बुक करना पड़ सकता है। और मान लीजिए कि यहाँ पे हम शॉर्ट करते हैं इस रेंज के लिए तो वेव सी और थ्री के पर्सनालिटी के हिसाब से अगर ये मूव करता जाता है और डायरेक्टली हंड्रेड परसेंट अचीव कर देता है तो भी हमें लॉस हो सकता है, राइट। तो इसीलिए हम इसको इसका वेट कर रहे थे कि 23 टू 38 परसेंट की रेंज में ये आ जाए तो हम ट्रेड प्लान कर सकते थे। और ये डायरेक्टली वहाँ से बाउंस ही करता रहा और ये रेंज में ऑलरेडी ये हाई अब 19,524 का बना चुका है और उसके बाद अभी यहाँ पे 23 और 38 परसेंट की रेंज में इसने डिक्लाइन दिया है। अभी इस डेली चार्ट को ध्यान से समझना, यहाँ पे काउंटिंग हमने जो दिया है उसको समझेंगे, क्या इसमें चेंजेस हो सकते हैं वो भी समझेंगे। यहाँ पे अभी के लिए ये वन टू थ्री फोर और फाइव, और इससे पहले जो हमने दिए थे वो यहाँ पे वन टू थ्री फोर और फिफ्थ थे, राइट। वो हमने क्यों चेंज किए हैं वो भी हमने ऑलरेडी समझाया हुआ है। मेरे ख्याल से थर्टी जून को हमने जो वीडियो डाला था उसमें ये हमने एक्सप्लेन किया हुआ है कि ये क्यों चेंजेस किए और कैसे हम अपने वेव काउंट को चेंज कर सकते हैं जैसे जैसे मार्केट बिहेव करता है उसके हिसाब से। ऐसे ही हम ELLIOTT WAVE ANALYSIS जो है वो सीख सकते हैं और काउंटिंग में किस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं लाइव मार्केट में वो भी हमें पता चल सकता है। अभी के लिए यहाँ पे ये वन और टू है और थ्री के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे वन टू और थ्री प्रोग्रेस में है। ये 23 टू 38 परसेंट इस रिसेंट वेव थ्री का रिट्रेसमेंट है। अगर ये 38 परसेंट के नीचे ट्रेड करने लगता है 19,188 के नीचे, जो कि ये अगर ये वेव थ्री है तो करना नहीं चाहिए, राइट, क्योंकि यहाँ से एक मेन वेव थ्री शुरू हुआ है, उस वेव थ्री के अंदर भी यहाँ से एक और वेव थ्री शुरू हुआ है और इसके भी अंदर यहाँ से एक और वेव थ्री शुरू हुआ है। मतलब कि ये वेव थ्री के अंदर भी ये वेव थ्री चल रहा है, राइट, थ्री का भी थ्री का थ्री। तो इसका मतलब अगर ये वाकई में ये वेव थ्री है तो ये 38 परसेंट से ज़्यादा रिट्रेस करना ही नहीं चाहिए, इसकी पर्सनालिटी को ये सूट ही नहीं करता, राइट। तो अगर ये इसके नीचे ट्रेड करता है तो हम इस बाउंस को जो है जो सी और थ्री का मिनिमम प्रोजेक्शन रेंज अचीव कर चुका है। तो हम इस बाउंस को वेव सी मान लेंगे। तो ये बाउंस जो है वो एबीसी बाउंस हो जाएगा, राइट। उसके बाद क्या होगा वो बात की बात है, लेकिन अगर इसके नीचे ट्रेड करने लगता है तो इसका मतलब फिर से हम इस रेंज में Nifty को देख सकते हैं। 18,646 से लेके 18,060 की रेंज में एक बार फिर से हमें डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। अगर इसको ब्रेक करता है, 19,188 को ब्रेक करता है तो तब तक हम इस रेंज में सपोर्ट ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से फिर से बाउंस जो है वो कंटिन्यू हो सकता है। अभी के लिए ये जो फाइनल बाउंस है यहाँ से जो शुरू हुआ है उसको हम देख लेते हैं स्मॉलर टाइम फ्रेम में। ये जो है काफ़ी शार्प एंड स्टीप है, तो हम इस पूरे बाउंस का ही रिट्रेसमेंट निकाल रहे हैं 23 टू 38 परसेंट और इसमें ये ऑलरेडी एक बार आ चुका है। अभी ये जो टॉप की पैटर्न है उसको हम समझते हैं। ये डिक्लाइन तो हमें इम्पल्सिव ही लग रहा है, लेकिन ये आगे का बाउंस जो है अगर ये करेक्टिव है, ये ए बी सी और ये पूरा एक इरेगुलर करेक्शन है, तो इसी रेंज में से यहाँ से एक शार्प बाउंस फिर से हमें देखने को मिल सकता है। और जैसा हमने बोला इसके नीचे ट्रेड करता है तो ही Nifty में हम नेगेटिव है और ये लेवल हमें देखने को मिल सकता है, इसके नीचे भी ये जा सकता है, लेकिन इसको जब ब्रेक करता है तभी हमें वो सिनारियो को देखना है। अभी के लिए तो ये सपोर्ट रेंज में आया है जो कि हम कब से वेट कर रहे थे। अभी ये जो पैटर्न है उसको स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखते हैं हम। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो है यहाँ पे दोनों पॉसिबिलिटी समझ लेते हैं। मान लीजिए कि ये इसको ब्रेक करने वाला है तो ये जो बाउंस है ये फर्स्ट एबीसी, सेकंड, फिर ये थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, इस तरीके से ये पैटर्न हो सकती है और यहाँ से डिक्लाइन जो है वो कंटिन्यू कर सकता है। अगर ऐसा है तो ये रेजिस्टेंस रेंज के ऊपर ये नहीं जाना चाहिए अब Nifty, तो ये इसके लिए रेजिस्टेंस रेंज है अब Nifty के लिए, और ये रेजिस्टेंस रेंज जो है वो नीचे की तरफ हम शिफ्ट करेंगे अगर इसके नीचे कोई नया लो बनता है, और यहाँ तक उसको शिफ्ट करते जाएंगे। इसको ब्रेक करता है तो फिर नेगेटिव मान लेंगे, राइट। इसके नीचे फिर से हमें नेगेटिव ट्रेड प्लान करने होंगे। अगर इस रेंज में जब तक है तो हमें लो जब तक नया बनाता रहेगा इस रेंज को हम शिफ्ट करते जाएंगे जो हमने यहाँ से निकाली है। मान लीजिए अगर मंडे मॉर्निंग को ये ओपनिंग के साथ ही 38% के ऊपर निकल जाता है तो फिर ये पॉजिटिव इसको हम मान सकते हैं और इस पूरे ये पैटर्न जो है पूरी उसको ये ए इरेगुलर इसको बी और यहाँ से ये वेव सी, एक इरेगुलर करेक्शन मान लेंगे और यहाँ से फिर से ये इसके ऊपर जा सकता है। अगर इसके ऊपर निकलता है तो मान लीजिए ओपनिंग के बाद एक नया लो बनाता है, स्विंग लो, और उसके बाद बाउंस करता है तो ये थोड़ी सी शिफ्ट हो जाएंगी क्योंकि अभी हमने यहाँ से लेके यहाँ तक की निकाली है, बाद में नया स्विंग लो यहाँ का बनेगा तो यहाँ से यहाँ तक की निकालेंगे, राइट।
और उसी 23 टू 38 परसेंट में हमें देखना है कि ये बाउंस करेक्टिव होता है या इम्पल्सिव होता है, राइट। उसका लाइव एग्जांपल हमने फ्राइडे के मार्केट में देखा था, वो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। बैंक Nifty में हमने देखा था। फ्राइडे को ओपनिंग से पहले ही हमने डिस्कस कर लिया था कि ये इस रेंज में डिक्लाइन कर सकता है और ऐसा क्यों हो सकता है हमने पिछले वीडियो में समझ लिया था। यहाँ पे फ्राइडे के लिए जो वीडियो हमने टेलीग्राम पे शेयर किया था वहाँ पे भी डिस्कस किया था कि ये एक कॉम्प्लेक्स करेक्शन है और वहाँ से हमें 38 परसेंट के अराउंड एक डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। और गैप डाउन ओपनिंग के बाद एक रेजिस्टेंस रेंज भी हमने शेयर किया था, जिस रेजिस्टेंस रेंज में ये 38 परसेंट के आसपास बहुत ट्रेड किया, लेकिन उसके बाद हमें एक डिक्लाइन देखने को मिला। और यहाँ पे मैं जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ ये, राइट, ये हमने क्या किया था, ये एक हमारा सपोर्ट रेंज हमने कैलकुलेट किया था यहाँ से, ये ए ओवर वन, बी ओवर टू और सी ओवर थ्री के लिए हमने एक सपोर्ट रेंज कैलकुलेट किया था, राइट। और यहाँ से हमें एक शार्प बाउंस देखने को मिला था। तो हमने क्या किया था कि अब ये जो है सी ओवर थ्री, उसका रिट्रेसमेंट 23 टू 38 परसेंट, ये इमीडिएट रेजिस्टेंस रेंज है, इसके ऊपर ट्रेड करता है तो बैंक Nifty पॉजिटिव हो सकता है, राइट। जो सेम चीज़ जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ, ये अभी के लिए इमीडिएट रेजिस्टेंस रेंज है। अब इस रेंज में ये किस तरीके से बिहेव करता है वो हमें देखना है। मेरे हर एक वीडियो में अगर आपको ये लेवल मिलते हैं 23 टू 38 परसेंट, तो उसका यूज़ कैसे करना है वो यहाँ पे मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जो है हमने लाइव मार्केट में समझा था, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये थ्री वेव डिक्लाइन है, राइट। अब ये सपोर्ट रेंज में से बाउंस तो किया हमने, सी और थ्री का यहाँ पे रिट्रेसमेंट भी निकाला 23 टू 38 परसेंट। और मैं हर बार ऐसा करता हूँ, यहाँ पे डिस्कस करता हूँ कि इस रेंज में हमें करेक्टिव करेक्टिव बाउंस मिलता है तो यहाँ से ये कंटिन्यू कर सकता है, और अगर ये इसको 38 परसेंट को ब्रेक कर देता है तो ये पॉजिटिव बन सकता है, राइट। तो यहाँ पे हमें पैटर्न को पहचानना होता है। अगर ये इम्पल्सिव होता तो यहाँ से ये शार्प बाउंस इसके ऊपर पहले आ जाता, फिर ये करेक्टिव डिक्लाइन करके बाउंस जो है वो कंटिन्यू करता। लेकिन अगर इसको आप वन मिनट टाइम फ्रेम में देखें तो आपको एक क्लियर जो है एक करेक्टिव बाउंस देखने को मिलेगा। ये जो है वन मिनट चार्ट है, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये एक बाउंस, फिर एक रिट्रेसमेंट और फिर से बाउंस, एक क्लियर थ्री वेव बाउंस हमें देखने को मिलता है जो कि 38 परसेंट के अराउंड आता है, राइट। तो वहां से हमें एक शार्प डिक्लाइन देखने को मिला, राइट। तो अगर इस तरीके का ये हमने रेंज तो निकाली ली थी, फिर ये क्लियर अगर हमें थ्री वेव करेक्टिव लग रहा है तो 38 परसेंट के आप अगर यहाँ पे बाउंस पे आप यहाँ पे रिस्क लेते भी है शॉर्ट करने का, तो आपका स्टॉप लॉस इसके ऊपर कुछ पॉइंट ही रख सकते हैं, राइट।
अगर ये बाउंस करना होगा तो ये शार्पली बाउंस कर देता है तो आपका स्टॉप लॉस ले जाएगा। कई बार ऐसा भी होता है कि शार्प एक बाउंस आपका प्रीमियम जो है, ऑप्शन प्रीमियम जो है शार्पली कम हो जाता है, तो हो सकता है कि आपका स्टॉप लॉस लेने के बाद ये डिक्लाइन करे, तो एक चांस आप वहाँ पे और ले सकते हैं, राइट, अगर ऐसा होता है तो। अदरवाइज ज़्यादातर अगर ये करेक्टिव बाउंस ही है तो ये इसके ऊपर नहीं जाता है और यहाँ से ये डिक्लाइन कंटिन्यू हुआ, राइट। हमें हर बार यही देखना होता है। अगर ये मैं आपको फाइव मिनट चार्ट में यहाँ पे बैंक Nifty में चार्ट के दिखाऊँ तो यहाँ पे बहुत सारे आपको ऐसे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। ये मान लीजिए कि यहाँ पे है, राइट, ये एक करेक्टिव डिक्लाइन है, ये ए बी और सी। तो अगर यहाँ से बाउंस करना है तो इसका रिट्रेसमेंट 23 टू 38 परसेंट जो है, यहाँ पे अगर आप देखें तो इसने ये शार्पली जो है ये 38 परसेंट को ब्रेक कर दिया, उसके बाद ये करेक्टिव डिक्लाइन दिया और वहाँ से बाउंस जो है वो कंटिन्यू रहा, राइट। तो ये हर जगह पे लागू होता है। ये इसको हम और कहीं देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हमने देखा, राइट, ये चार्ट पे आपको कहीं पे भी मिल जाएगा। अब जैसे यहाँ पे एक थ्री वेव डिक्लाइन है, राइट, तो थ्री वेव डिक्लाइन में हमें वेव सी का रिट्रेसमेंट निकालना होता है। इसका रिट्रेसमेंट 23 टू 38 परसेंट की रेंज ये हमने निकाल दी, राइट। तो ये 23 टू 38 परसेंट को देखिए शार्पली ब्रेक कर दिया, उसके बाद एक करेक्टिव डिक्लाइन, फिर बाउंस, राइट, वापस भी आया लेकिन 38 परसेंट की रेंज में नहीं आया और वहीं से ये बाउंस कर दिया, राइट। तो ये पैटर्न जो है वहीं से हमें पता चल जाएगा, राइट। अब देखिए ये वाला जो डिक्लाइन है ये भी एक थ्री वेव डिक्लाइन है, इसका अगर हम रिट्रेसमेंट निकाले यहाँ से तो ये 23 टू 38 परसेंट की रेंज जो आ गई उसको इसने शार्पली ब्रेक कर दिया, राइट। 38 परसेंट तक यहाँ पे इसने ज़्यादा रिट्रेसमेंट दिया ही नहीं है, राइट, शार्पली ब्रेक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे ये टाइम पास किया और वहाँ से बाउंस कंटिन्यू रहा, राइट। अगर ये करेक्टिव बाउंस होता तो यहाँ पे रिट्रेसमेंट जो है ज़्यादा हमें देखने को मिलते। अब देखिए यहाँ पे एक एग्जांपल है, यहाँ से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये जो है ये एक थ्री वेव डिक्लाइन है, यहाँ से ये सी और थ्री का डिक्लाइन अगर हम देखें उसका रिट्रेसमेंट निकालते हैं तो ये 23 टू 38 परसेंट की रेंज को इसने शार्पली ब्रेक नहीं किया है। ये ऊपर गया फिर वापस नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया। यहाँ पे अगर हम देखें तो बार बार हमें रिट्रेसमेंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें कॉन्फिडेंस नहीं आता है कि ये ऊपर जा सकता है। फिर भी ये ऊपर गया, लेकिन ध्यान से समझिए ये ऊपर तो गया लेकिन ये बाउंस भी कैसा था, करेक्टिव बाउंस ही था और वहां से हमें फिर से इसके नीचे एक डिक्लाइन देखने को मिल गया। इसका मतलब जब ऐसा होता है तो वो बाउंस में श्योरिटी नहीं होती। ये बाउंस भी कैसा था, करेक्टिव बाउंस ही था, समझ रहे हैं आप। तो ये 23 टू 38 परसेंट का यूज आप इस तरीके से कर सकते हैं। इस रेंज को अगर ब्रेक करना होता है तो ये शार्पली 38 परसेंट के ऊपर चला जाता है, उसके बाद ये टाइम पास करके ऊपर जाता है। अगर इसको ब्रेक नहीं करना है तो ये यहाँ से रिट्रेसमेंट देगा, 38% के आसपास से ये डिक्लाइन कंटिन्यू रहेगा। तो उसी तरीके से हमें यहाँ पे मंडे मॉर्निंग को भी इस रेंज का यूज़ करना है, राइट। इसमें किस तरीके से बाउंस आता है वो हमें ऑब्जर्व करना है, राइट। उसके बाद बैंक Nifty में हमने वही सिनारियो दो बार और शेयर किया था, लास्ट में तीसरी बार भी हमने वो देखा था। यहाँ पे अगर हम देखें इस इमेज में आ जाए तो यहाँ पे ध्यान से समझिए, ये जो रिट्रेसमेंट है 23 टू 38% जो हमने यहाँ से निकाला हुआ है, राइट, यहाँ से लेके यहाँ तक का, क्योंकि हम इसको 1, 2 और इसको 3 मान रहे हैं। तो ये 3 का रिट्रेसमेंट अगर आप देखें तो 23 टू 38% की रेंज में इसने 3 वेव बाउंस दिया और उसके बाद डिक्लाइन कंटिन्यू रहा, राइट। अब यहाँ पे स्विंग लो के बाद इसका रिट्रेसमेंट अगर हम निकालें ये वेव 3 का, तो 23 टू 38% में अगर आप देखें तो इसने करेक्टिव बाउंस दिया, 3 वेव बाउंस, और 38% के पास से ही डिक्लाइन कंटिन्यू रहा, राइट। उसके बाद हमने फिर से यहाँ से जो हाई था उसका रिट्रेसमेंट भी निकाला, बड़ा वाला 23 टू 38%, और वहाँ पे भी अगर आप देखें लास्ट में तो ये जो बाउंस, ये हमने मीनवाइल ये एक पोजिशनल भी दिया था कि इस रेंज में बैंक Nifty जो है वो सपोर्ट ले सकता है। अगर इस रेंज में सपोर्ट लिया, इस 38% के नीचे ज़्यादा ये नहीं रहा तो वापस ये हाई के ऊपर जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं, हमने शेयर किया था। मेन चीज़ यहाँ पे मैं लास्ट में जो आपको दिखाने वाला हूँ ये वाला, राइट, उसी सिनारियो को वापस हमने देखा, ये पूरा 23 टू 38% की रेंज थी, वापस ये 38% तक आया, जो हम मैंने बात की थी अभी कि कई बार क्या होता है एक शार्प बाउंस करके वापस आ जाता है, यहाँ पे यही हुआ, राइट। तो यहीं पे भी हमने शेयर किया था कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के पास है और ये 38% को ब्रेक करते ही वापस डिक्लाइन किया। हमने यहाँ पे चार्ट शेयर करके मेंशन किया था कि ये बाउंस जो है हमें अभी भी करेक्टिव लग रहा है, राइट। और उसी बाउंस में से ये 38% से ही शार्प डिक्लाइन फिर से लो के नीचे हमें उसी दिन देखने को मिल गया। तो इस तरीके से ये हमें 23 टू 38% का यूज़ करना है। उस रेंज में बाउंस की पर्सनालिटी को देख के हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमें ऊपर के लिए ट्रेड करना है या नीचे के लिए। यहाँ पे स्टॉप लॉस भी बहुत कम रह जाता है, राइट। टेलीग्राम चैनल पे और भी बहुत सारा लर्निंग आपको लाइव मार्केट में मिल सकता है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, भूलिएगा मत। और साथ में आपको ELLIOTT WAVE का पूरा एडवांस कोर्स भी मिल रहा है जिसकी प्राइस सिर्फ और सिर्फ 999 है। Telegram channel plus Elliott wave का कोर्स दोनों मिला के 999, बहुत ही कम प्राइस है, ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है। तो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और ज्वाइन हो जाइए। अभी के लिए बैंक Nifty का 15 मिनट चार्ट देखें तो यहाँ पे ए और वन, बी और टू और सी और थ्री जो है या तो यहाँ पे पूरा हो चुका है या इस रेंज में पूरा होगा। और हमें ये जो रिट्रेसमेंट है, हमने जो सी और थ्री की रिट्रेसमेंट निकाली है, जैसा हमने Nifty में डिस्कस किया था, यहाँ पे भी सेम सिनारियो है।
अगर इस रेंज को ये शार्पली ब्रेक कर देता है 38 परसेंट के ऊपर तो हम पॉजिटिव मान सकते हैं, फिर से इसके ऊपर ये जा सकता है। अगर इस रेंज में करेक्टिव बाउंस देता है तो फिर से डिक्लाइन जो है वो कंटिन्यू कर सकता है। और जो हमने पोजिशनल शेयर किया था एक, इस रेंज में आप एक रिस्क ले सकते हैं, इसके ऊपर बाउंस की पॉसिबिलिटी बन सकती है। यहाँ पे स्टॉप लॉस जो है आपका प्लान कर सकते हैं इसके नीचे, राइट। तो उसके हिसाब से आप क्वांटिटी प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जो है कंपैरेटिवली टारगेट के हिसाब से बहुत ही छोटा ही होगा। अगर इस रेंज में आप ट्रेड लेते हैं तो रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे बहुत ही अच्छा बन सकता है, तो एक चांस ले सकते हैं। जनरली अगर इसको बाउंस करना है तो 38 परसेंट के नीचे ज़्यादा टाइम तक ट्रेड नहीं करता और यहीं से शार्प बाउंस करता है, राइट। तो इस रेंज में आता भी है तो हमें रिट्रेसमेंट निकालना है 23 टू 38 परसेंट और इसमें किस तरीके से बिहेव करता है वो देखना है। अगर बाउंस करना है तो 38 परसेंट को ये शार्पली ब्रेक कर देगा, राइट। तो वहाँ पे कंफर्मेशन हमें मिल सकता है कि अब ये इसके ऊपर जा सकता है। तो Nifty और बैंक Nifty में फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।